हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं carpal bones के बारे में, ठीक है। हम देखेंगे carpal bones कौन-कौन सी होती हैं, उनके हम नाम कैसे इजीली याद रखेंगे। तो सबसे पहले एक आपको ओवरव्यू दे देते हैं हैंड के बारे में। आपकी जो हैंड है, ठीक है, तो इस हैंड में कितने बोन्स होते हैं आपकी सिंगल हैंड पे, ओके, सिंगल हैंड पे कितने बोन्स होते हैं, ट्वेंटी सेवन बोन्स आती है। एंड इसमें कैसे डिवाइडेड होता है, सबसे पहले आपके पास क्या होता है यहाँ पे, जहाँ पे आपकी, अ, रेडियस और अल्ना खत्म हुई, इसके बाद क्या आती है आपकी व्रिस्ट बोन हो जाती है यहाँ से। व्रिस्ट बोन के बाद ये कौन सी पार्ट है, यहाँ पे कौन सी बोन्स होंगी, फाइव मेटाकार्पल्स। एंड इसके बाद आपके फिंगर्स में कौन सी होंगी, फैलेंजेस होंगी। तो उसका कैसे डिवाइड किया है कि ट्वेंटी सेवन बोन्स हैं टोटल, जिसमें से कार्पल आपकी एट, अ, carpal bones होती हैं, आपकी five metacarpal bones and fourteen phalanges. अभी क्या होता है कि जो फैलेंजेस हैं इसको तीन में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। जैसे अगर हम इस फिंगर की बात करते हैं, ठीक है, तो पहले सबसे पहले क्या आएगा आपका प्रॉक्सिमल फैलेंजेस, फिर इंटरमीडिएट, फिर डिस्टल फैलेंजेस, ओके। तो हर फिंगर में ऐसे ही होगा, लेकिन एक एक्सेप्शन है कि आपकी जो थंब है इसमें इंटरमीडिएट तो होता नहीं है, तो क्या होता है इसमें सिर्फ इसमें प्रॉक्सिमल फैलेंजेस और आपका डिस्टल फैलेंज होता है, ठीक है। तो इसलिए जो प्रॉक्सिमल फैलेंजेस हैं वो फाइव होंगी, ठीक है, फाइव फिंगर्स में फाइव फाइव होंगी, पर इंटरमीडिएट तो फोर ही होंगी क्योंकि सिर्फ इसी में प्रेजेंट है, इसमें तो है नहीं, तो फोर हो गई intermediate phalanges and distal phalanges एक दो तीन चार पाँच, एकदम टिप में जो होती हैं वो फाइव होती हैं। तो ये हो गई आपकी थोड़ा हैंड के बारे में डिस्कशन। अब हम देखेंगे carpal bones हमारे पास एट हैं, वो कौन-कौन सी हैं। तो सबसे पहले लिखते हैं, देखिए जिस वे में आप याद करने का बोल रहा हूँ, अगर इस वे में याद करोगे तो आपको जल्दी इजीली याद हो सकता है, ऐसा मुझे लगता है, तो आप याद करो, ठीक है। तो क्या करेंगे, एस एल, ठीक है, एस एल टी पी, फिर वापस से टी टी सी एच। देखो आप इस सीक्वेंस में मैंने क्यों लिखा है, ठीक है, क्योंकि हम जब डायग्राम ही बनाएंगे तो हम देखेंगे कि ये सीक्वेंस कैसे आ रहा है इसमें। तो सबसे पहले इनके नाम भी देख लेते हैं आप। तो आपका एस से होगा आपके पास, ठीक है, स्कैफॉइड, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ब्लैक से, ठीक है, क्या है, scaphoid, okay, scaphoid bone. Next है एल से होगा आपके पास ल्यूनेट, ठीक है, इसको कैसे याद करेंगे इसलिए मैं वो भी बताऊंगा आपको, पहले आप देख लो, ठीक है। तो आपका स्कैफॉइड बोन हो गया, आपका ल्यूनेट हो गया, देन आपके पास होगा ट्राइक्वेंट्रम, ठीक है, ट्राइक्वेंट्रम, ठीक है, फिर पी से पिसिफॉर्म, फिर वापस टी टी आ जाएंगे, ठीक है, फिर क्या है ट्रैपीजियम, और सेम इसके जैसा ही एक थोड़ा सा ट्रेपिजॉइड, ओके, आपने मैथ में पढ़ा होगा ट्रेपिजियम ट्रेपिजॉइड, ठीक है, जिसके फोर साइड्स होते हैं। सी कैपिटेट, और लास्ट हैमेट। ठीक है, अब देखो क्या होता है कि आपकी जो ये Bones हैं इसको आप कैसे फिगर आउट करेंगे कि कौन सी बोन कैसी दिखती है। तो इनके कुछ शेप्स डिफाइंड हैं, उनके बारे में देख लेते हैं कि इनके शेप्स कैसे डिफाइंड है। तो सबसे पहले अगर बात करें हम लोग स्केफॉइड की, ठीक है, आपके जो स्केफॉइड है ना, ये थोड़ा एक्चुअली होगा आपके बोट शेप का, ठीक है, एक बोट शेप लगेगा आपको फ्रंट व्यू से। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बोट शेप, ठीक है, ऑन फ्रंटल व्यू, ठीक है, क्या है, boat shape on frontal view. उसके बाद ल्यूनेट का शेप देख लेते हैं थोड़ा। तो उसका क्या होगा कि आपका जो, अ, ये होता है हाफ मून होता है, ओके, क्रिसेंट शेप, तो उसके जैसा होगा ये। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हाफ मून शेप, ठीक है। आपका आपका है ट्राइक्विंट्रम, ठीक है, ये कैसा होगा, ट्रायंगुलर होगा। ट्राई है तो आपको याद करना है ट्रायंगुलर शेप का होगा थोड़ा सा ये। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ट्रायंगुलर, ठीक है। जो आपका पिसी फॉर्म है, ठीक है, ये एकदम, अ, you know एक गोल सा, जैसे गोल सा होता है, एकदम पी शेप का होता है, जिसको हम मटर बोलते हैं ना, तो वैसा होता है एक पी शेप। नेक्स्ट आपका ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम क्या होगा आपका, ये टेबल शेप होगा थोड़ा, ठीक है, क्या होगा, टेबल शेप। चार साइड होती है उसकी क्योंकि, और से जो ट्रेपिजॉइड है ये भी सेम ऐसे ही होगा, ये भी आपका टेबल शेप होगा, ठीक है। अब आपका जो कैपिटेट है, कैपिटेट कैसा होगा आपका, ये हेड शेप होगा, ठीक है, एक बहुत बड़ा बोन होगा बीच में से, हम देखेंगे डायग्राम में, तो ये कैसा होगा, हेड शेप्ड होगा। आपका जो हैमेट होगा ये भी थोड़ा बड़ा बोन होगा, लेकिन इसमें एक हुक लाइक प्रोजेक्शन होगी, इसमें एक प्रोसेस होगी एक, तो इसमें लिख देते हैं विथ अ हुक, ठीक है। तो अब आपको कुछ इसके शेप की आइडिया तो मिल ही गई होगी कि इसकी शेप कैसे कैसी होती है, ठीक है। तो अब आपने जो ये एट Bones देखी हैं, ये अब एट एक साथ तो होती नहीं है, इनके दो रोज़ होती है, ठीक है। अब दो रोज़ कैसे होंगी, कहाँ से डिवाइड होगा, यहाँ से हम इसको डिवाइड कर देंगे ये, तो पहली रो ये है, फिर दूसरी रो ये है। तो आपकी जो ये Bones हैं, तो पहली आपकी ये वाली Bones आएंगी, ओके, ये आपकी S L T P, S L T P आएगी, फिर उसके ऊपर आएगी आपकी टी टी सी एच वाली लाइन आएगी, ठीक है। तो जो इस वाले जो ग्रुप हैं इसको क्या बोलते हैं, प्रॉक्सिमल रो ऑफ कार्पल। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्या है ये, प्रॉक्सिमल, ठीक है, प्रॉक्सिमल रो ऑफ कार्पल, ठीक है। आप समझ रहे होंगे प्रॉक्सिमल क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जॉइंट में पहले आती है, ये जहाँ पे, जहाँ पे इसका जॉइंट है यहाँ पे पहले कौन आ रही है, आपकी ये वाली Bones आ रही है, तो उसको प्रॉक्सिमल रो बोलेंगे। और उसके बाद कौन सी आ रही है, आपकी डिस्टल रो वाली, तो उसको हम बोलेंगे ये आपकी हो जाएंगी distal row of carpal, okay, distal row of carpal, ठीक है। तो ये आपकी दो हमने रो देख ली। आप इसको कैसे इजीली याद रख सकते हैं इसको न्यूमेनिक्स से, वो मैं बता देता हूँ आपको पहले। तो आप याद करेंगे पहले Shelly left the party to take capital hat, ठीक है। तो जिसके जो उसका इनिशियल्स हैं आप उससे क्या याद रखेंगे, नाम याद करेंगे। जैसे एस से है आपका स्केफॉइड, फिर एल से ल्यूनेट, टी से ट्राइक्यूट्रम, फिर पी से पिसीफॉर्म, फिर टू, टू से क्या आएगा ट्रेपीजियम, टेक से क्या आएगा ट्रेपिजॉइड, कैपिटल से कैपिटेट और हैट से हैमेट। तो इस वे में आप याद कर सकते हैं। या तो एक ऐसा है थोड़ा, ये मैंने अपने आप बनाया है तो मैंने तो इसी से याद किया था। तो क्या है ये स्कैलू, अब मैंने ये थोड़ा अजीब अजीब इसलिए बनाया ताकि इनके नाम एकदम क्लियर मुझे पता चल जाए, क्योंकि बहुत लोग क्या कंफ्यूज हो जाते हैं ट्रेपीजियम पहले आएगा या ट्रेपिजॉइड पहले आएगा। तो इस वे में मैंने बना रखा है इसे। तो क्या है ये स्कैलू, ठीक है, तो आपको स्केफॉइड और ल्यूनेट, ठीक है, स्कैलू ट्राइज प्लेइंग, ठीक है, किसी का नाम है स्कैलू, ठीक है, तो स्कैलू ट्राइज प्लेइंग, ट्राई से क्या आएगा ट्राइक्विट्रम, प्लेइंग से क्या आएगा पिसीफॉर्म। तो क्या बोल रहा है ये स्कैलू ट्राइज प्लेइंग, और फिर इसकी समझो कोई है इसका दोस्त तुम टॉइड, उसका नाम है तुम टॉइड, ऐसे याद रखो। तो इसलिए ऐसे क्यों बोला मैंने, क्योंकि तुम से आपको क्या याद होगा कि क्या है आपका ट्रेपीजियस है, और टॉइड से क्या आएगा आपका, जैसे इसका इनिशियल है टी और रियम, ई एम है ना, ट्रेपीजियम है, तो मैंने ऐसे ऐसा बनाया है, ठीक है, तुम, और इसका क्या है ट्रे और जॉइड, तो टॉइड, तो तुम टॉइड कॉल्ड हर, ठीक है। तो आप कैसे भी बना सकते हो अपने ईजिली याद रखने के लिए, सिर्फ मैंने तो ऐसे याद किया था कि स्कैलो ट्राइस प्लेइंग तुम टॉइड कॉल्ड, कॉल्ड हर, ठीक है, तो ये से ईजिली याद हो गया था मुझे। नेक्स्ट देखते हैं कि अब इनके आर्टिकुलेशन किस किस से होते हैं, ठीक है, तो थोड़ा बड़ा कर देता हूँ मैं, ओके, ये तो सबसे पहले आप बात करते हैं स्केफॉइड बोन की। तो जो स्केफॉइड बोन है आपकी, ओके, तो ये क्या है, आर्टिकुलेट्स विद द रेडियस, ठीक है, आपकी जो रेडियस बोन है उसके साथ आर्टिकुलेट करती है, ठीक है, and it the largest bone in the proximal row. आपकी जो प्रॉक्सिमल रो है, मैंने आपको बताया ना कि जो आपकी लोअर रो, रो है, ये प्रॉक्सिमल है, ये डिस्टल रो है, तो आपकी जो प्रॉक्सिमल रो है उसमें ये सबसे लार्जेस्ट बोन है और ये मोस्ट कॉमनली फ्रैक्चर हो जाती है, ठीक है, कभी आप गिर गए विर गए तो सबसे ज़्यादा पहले यही फ्रैक्चर होगी, मोस्टली मतलब यही फ्रैक्चर होती है। नेक्स्ट आता है ल्यूनेट बोन। अब इसके बारे में क्या बोला गया है कि that is the most commonly dislocated carpal bone, ठीक है, डिसलोकेशन इसका काफ़ी होता है, कभी आपको चोट लग गई तो डिसलोकेशन इसका सबसे पहले होगा। एंड इसके बाद है आर्टिकुलेट्स विद द रेडियस, ये भी आर्टिकुलेट करती है रेडियस के साथ। नेक्स्ट आता है आपका, हाँ, नेक्स्ट आपका आता है ट्राइक्विट्रम, ठीक है, तो ये क्या है, एक पिरामिडल शेप की होती है, ठीक है, आपको बस इतनी याद करना। फिर पिसीफॉर्म है, ठीक है, पिसीफॉर्म का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये इन्वॉल्व बिल्कुल नहीं है आपके मूवमेंट ऑफ द व्रिस्ट में, ठीक है, आपकी जगह व्रिस्ट के आप जब मूवमेंट करते हैं ऐसे ऐसे, तो ये इसमें इन्वॉल्व नहीं है पिसीफॉर्म वाली जो बोन है, ठीक है। अब जब हम नेक्स्ट रो में आते हैं, आपकी जो डिस्टिल, आपकी जो डिस्टिल रो है उसके जो चार हैं, तो उसमें सबसे पहले है आपका ट्रेपीजियम। आपका वो जो ट्रेपीजियम है, ठीक है, जो आपका ट्रेपीजियम ये क्या है, it articulates with four bones, और कौन कौन सी बोन्स है वो, फर्स्ट और सेकंड आपकी मेटाकार्पल्स, ठीक है, उनके साथ करेगा। आपकी जो स्केफॉइड बोन है जो हमने सबसे पहले देखी थी, ये वाली वो है एंड आपकी ट्रेपी ट्रेपिजॉइड जो उसकी नेक्स्ट बोन है, ठीक है। अब हम बात करेंगे ट्रेपिजॉइड की, तो it is the smallest bone in the distal row, ठीक है, smallest bone in the distal row. And ये आर्टिकुलेट करती है फोर बोन्स के साथ। आपकी कौन कौन सी बोन्स हैं वो? सेकेंड मेटाकार्पल, आपका trapezium, capitate and scaphoid, clear. And आपके जो फिर कैपिटेट आता है, सेकेंड लास्ट बोन आती है आपकी, सेवेंथ बोन आती है आपकी जो, तो ये लार्जेस्ट बोन है, ठीक है, इन सभी में, क्योंकि हमने क्या बोला था यहाँ पे, बोला था ना कि हेड शेप होती है, बीच में एकदम बड़ा सा आ जाता है इसका, तो ये कैपिटेट है largest bone of the carpal bone, और ये आर्टिकुलेट विद फाइव बोन्स, ठीक है। कौन कौन सी है फाइव बोन्स? वो फाइव बोन्स हैं आपकी, पहले तो एक third metacarpal, okay, trapezoid, scaphoid, lunate और हैमेट, क्लियर। अब लास्ट बात करते हैं हैमेट की बात करेंगे, तो हैमेट क्या है? फ्रीक्वेंटली फ्रैक्चर्स, ठीक है, ये भी हल्का फुल्की फ्रैक्चर होता रहता है इसमें चोट लगने पर। And it articulates with five bone, and ये फाइव बोन कौन कौन सी है? ओके, आपकी ये होंगी fourth and fifth metacarpal, clear, fourth और फिफ्थ मेटाकार्पल, आपका कैपिटेट आ जाएगा, ट्राइपीजियम आ जाएगा, सॉरी ट्राइक्विट्रम आएगा और ट्रेपिजॉइड आएगा, ठीक है। तो ये आपका इसके आर्टिकुलेशन भी हमने देख लिया इसके साथ साथ, ठीक है। अब इसको थोड़ा एक बनाना देख लेते हैं हल्का फुल्का, कैसे आप इसको ईजिली बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या बनाना है, आपने अल्ना बनानी है, ठीक है। तो आपने थोड़ा ऐसे अल्ना बना दी, ठीक है। एंड यहाँ से मैंने साइड में क्या दी उसकी रेडियस, तो आपकी ये रेडियस बोन भी आ गई, ठीक है, अल्ना रेडियस आ गई। अब इसके ऊपर हमारा जो रिस्ट बोन का सेट है वो आ जाएगा इसमें। तो सबसे पहले मैं आपको बनाऊंगा, सबसे पहले आएगा आपका स्केफॉइड, तो स्केफॉइड बनाते हैं सबसे पहले, ठीक है, ऐसा कुछ बनाना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट बोन आ गई आपकी ल्यूनेट, तो अब ल्यूनेट बनाते हैं, ये ऐसा आएगा, ये थोड़ा ऐसे, ठीक है। ल्यूनेट के बाद क्या आती है आपकी ट्रैक्यूट्रम, ट्राइक्यूट्रम, तो ट्राइक्यूट्रम भी जस्ट इससे होगी, ठीक है, यहाँ पे टच नहीं होगी, डायरेक्ट आर्टिकुलेट नहीं करती है। और उसके बाद क्या बनाएंगे, हमने क्या बोला था, पीसी फॉर्म कैसी होती है, गोल जैसी होती है की, तो वो बना देते हैं एक सर्कुलर टाइप की, तो ये आपकी पीसी फॉर्म आ गई यहाँ पे। अब इसके बाद ये हमारा कौन सा रो हो गया, आपका प्रॉक्सिमल रो हो गया। अब हम बनाएंगे डिस्टल रो। तो डिस्टल रो में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आपका ट्रेपीजियम से, तो यहाँ से होगा, जैसे वन टू थ्री फोर है, अब फिफ्थ बोन यहाँ से होगी, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ एट, ठीक है। तो ऐसा चलता है इसमें, ऐसे फिर ऐसे। अब हमने बोला यहाँ पे क्या आएगी आपकी ट्रेपीजियम, तो ट्रेपीजियम है, फोर शेप्ड है, टेबल जैसे बोला था हमने, तो टेबल जैसा ही है। उसके बाद आता है आपका ट्रेपीजॉइड, तुमतॉइड, याद है ना, तुमतॉइड, ऐसे याद करना, तुमतॉइड करके, तो इजीली याद हो जाता है। ये हो गया आपका, ठीक है, ट्रेपिजॉइड। फिर हम कैपिटेट बनाएंगे। कैपिटेट के लिए हमने क्या बोला था कि सबसे बड़ी बोन है, एकदम हेड जैसा निकलता है इसका, तो थोड़ा बड़ा सा बनाएंगे, ओके। तो ये आपका आ गया हेड शेप का, ठीक है। एंड जो लास्ट है आपकी कौन सी होती है, हैमेट। इसमें हमने कहा कि एक प्रोसेस जैसी होती है, तो अब वो एक्चुअली टू डी डायग्राम में तो दिखाना पॉसिबल नहीं होता इतना, पर जितना है थोड़ा सा दिखा देता हूँ मैं, ऐसे ऐसे निकल आएगी, ठीक है, तो ये आपकी अभी कैपिटेट बोन। ठीक है, तो उसकी कौन सी है ये स्केफॉइड, ल्यूनेट, आपकी ट्राइक्विट्रम, पिसीफॉर्म, ठीक है, गोल सी। फिर इसके बाद नेक्स्ट रो में क्या आ जाता है, ट्रेपिजियम, ट्रेपिजॉइड, आपकी कैपिटेट और हेमेट। क्लियर। अब इसके ऊपर हम मेटा, आपकी जो मेटाकार्पल्स हैं वो बना देते हैं। तो सबसे पहले थंब की बनाएंगे, क्योंकि देखो थंब के साइड ही तो होता है ना, ये आपकी ये आपकी रेडियस आ रही है, फिर यहाँ से थंब है, तो अब इसके पहले फैलेंजेस ये वाली बनाएंगे। ठीक है, तो ये बनाते हैं। ठीक है, उसके बाद इसके बाद क्या आएगा, आपके मेटाकार्पल बन के फिर फैलेंजेस बनाएंगे। तो इसमें हमने कितने थंब में दो फैलेंजेस होती हैं सिर्फ, आपकी प्रॉक्सिमल और डिजिटल डिजिटल फैलेंजेस। तो पहले बना देंगे एक, ठीक है, एक बन गई फैलेंज और दूसरी जो आपकी डिजिटल होती है ये। ठीक है, तो ये आपकी थंब की बन गई। नेक्स्ट बनाते हैं फटाफट। तो ये आपकी बन गई रेडियस, आपकी अल्ना, आपके ये जो दो ग्रुप हैं आपके, आ, इसमें एक्चुअली मैं थोड़ा नंबर कर देता हूँ आपको थोड़ा, आपकी फर्स्ट, ये आपकी सेकंड, ये आपकी थर्ड, ये फोर्थ, फिर आपकी ये फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ। ठीक है, तो ये आपकी मैं चलो मार्किंग भी कर देता हूँ फटाफट। रेडियस है आपकी, अल्ना है आपकी, ठीक है, तो ये आपकी कार्पल, ठीक है, आपकी ये वाला रो है जो, ये क्या है, मेटाकार्पल। ठीक है, ये भी हो गई। और आपकी ये कौन सी हो गई, मतलब ये पूरी जो भी है फेलेंजेस हैं। ठीक है, तो I hope आपको समझ आ गया होगा, बनाना भी आ गया होगा। एंड you know इसका इतना डायग्राम इतना भी हार्ड नहीं है, बस आपको थोड़ा आइडिया आना चाहिए कि कैसे बनाना है एंड कौन सी में, जैसे इसमें हमने देखा कि एक फेलेंजेस कम है आपकी थंब में। तो बस इसी के साथ ख़त्म करते हैं वीडियो को। I hope आपको कार्पल्स अब अच्छे से याद रहेगा एंड आप तुम टॉयड को भूलेंगे नहीं, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इसको बनाने में और समझने में। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।